Hello everyone, this is Abhishek Rai and welcome you all to your favourite YouTube channel Rai educational. Rai educational channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों के लिए। मॉर्निंग में मैं आप लोगों को नहीं बताया कि बहुत ज़्यादा पैनिक होने वाली ज़रूरत नहीं है। मैं लगातार शुरू से बोल रहा हूँ और अभी भी यही बोलूँगा कि बीएड को लेकर जो अफवाह फैलाई जा रही है कि बीएड बाहर हो जाएगा, बीएड बाहर हो जाएगा, वैसे मजाक वाला तो काम है नहीं, होने वाला नहीं है, सीधी बात है और स्पष्ट बात है। बीएड बाहर होने की जो याचिका थी उसके बारे में अपडेट दूंगा, कोर्ट अपडेट आप लोगों के लिए। उनहत्तर हज़ार भर्ती कोर्ट अपडेट। और बड़े बड़े यूट्यूब चैनल्स वाले जो हैं वो छोटी छोटी चीज़ों को इतने तरीके से आप लोगों के समक्ष पेश करते हैं कि आप लोग पैनिक हो जाते हैं, फिर हमसे कमेंट करते हैं कि सर ऐसा क्या हो गया है, बीएड बाहर हो जाएगा। मैं शुरू से बोल रहा हूँ और अपनी बात पे अड़िग हूँ, उनहत्तर हज़ार भर्ती विशेष से बीएड को बाहर कोई नहीं कर सकता है, पहली बात। और दूसरी बात, बीएड अगर बाहर होता भी है तो उनहत्तर हज़ार भर्ती में जो मित्र सम्मिलित हैं उनकी नियुक्ति हो जाएगी, प्राथमिक में नियुक्त होकर शिक्षक बन जाएंगे। भविष्य का मैं भी स्पष्ट रूप से नहीं कह सकता कि बीएड रहेगा या नहीं रहेगा, ये नहीं कह सकता, लेकिन उनहत्तर हज़ार भर्ती में रहेगा ये सौ या एक सौ दस प्रतिशत बात तय है। तो आज की बीएड को बाहर करने की जो सुनवाई थी उसके महत्वपूर्ण फैसले की बात हम लोग करेंगे इस वीडियो में। तो अफवाहों से दूर रहिएगा, वीडियो पे बने रहिएगा, वीडियो लाइक करिएगा, शेयर जितना हो सके उतना शेयर करिएगा, ताकि जो मित्र बीएड से रिलेटेड उनहत्तर हज़ार भर्ती में सम्मिलित हैं उनको परेशानी हो रही है, हर जगह अफवाहें फैलाई जा रही हैं, तो वो उन तक ये वीडियो जरूर पहुँचे। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो एक एक बात को अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में बीएड को शामिल करने के मामले में आज हुई लखनऊ हाई कोर्ट की सुनवाई आ, की ग्राउंड रिपोर्ट आपकी आठ अट्ठारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस की है। लखनऊ हाई कोर्ट में कोर्ट नंबर बीस में Akash Patel versus state of UP व अन्य, और आपका ये रिट संख्या जो है इसको आप खुद चेक कर सकते हैं, ग्यारह हज़ार ग्यारह ज़ीरो अड़तालीस स्लैश दो हज़ार उन्नीस की बहस सिंगल में बेंच में जस्टिस अब्दुल मोइन की पीठ में हुई। लगभग डेढ़ घंटे की बहस में एडवोकेट अमित भदौरिया साहब एवं एडवोकेट राजीव त्रिपाठी साहब ने एनसीटीई और आरटीई एक्ट के तमाम संशोधनों को क्लेरिफाई किया। चूँकि रूल और एक्ट जो है आपकी सिंगल बेंच से डिसाइड नहीं हो सकते हैं, इसलिए कोर्ट ने टिप्पणी की और कहा कि ये मैटर सिंगल बेंच के लिए अप्रोप्रिएट नहीं है। जो बात है स्पष्ट है कि ये मैटर जो है सिंगल बेंच के लिए नहीं है। तो जो लोग बहुत ज़्यादा डीके हाँक रहे थे या जो बहुत ज़्यादा इसको कह रहे थे कि बस ये खारिज हो जाएगी, बीएड बाहर हो जाएगा, तो ये समझ लीजिए मैं ये विशेष टिप्पणी नहीं कर रहा हूँ किसी एक वर, वर्ग को इंगित करते हुए कि आप ये ऐसा कुछ, आप लोग एकजुट रहिए।
जिस पे आप लोगों को लड़ना चाहिए उस पे आप लोग तो लड़ नहीं रहे, आपस में एकता को अपनी भंग कर रहे हैं आप लोग, तो ये ना करिए। मैं शुरू से बोल रहा हूँ, बीटीसी बीएड वाले एक होके अगर लड़ेंगे तो नियुक्ति पाएंगे, वरना आपस में ही लड़ते रह जाएंगे और वहीं वाला होगा, बिल्लियाँ आपस में लड़ती रहेंगी, बंदर अपना रोटी लेके टुकड़ा लेके निकल जाएगा। तो वही हाल आप लोग आपस में कर रहे हैं। चलिए, बहरहाल आप लोग समझदार हैं, आगे बात करूंगा। तो इस बेंच में अप्रोप्रिएट नहीं है सिंगल बेंच के लिए और इसे डबल बेंच में चैलेंज किया जाना चाहिए, इसलिए टीम ने सिंगल बेंच से पिटीशन को वापस ले लिया है और अब इसे डबल बेंच में चैलेंज किया जाएगा। अफवाहों का बाजार गर्म है, सिंगल बेंच से बाहर आने के लिए जब तक रिट को विड्रॉ नहीं करेंगे तब तक डबल बेंच में चैलेंज नहीं किया जा सकता है। और एकदम आगे बढ़ते हुए बिना सिंगल बेंच के हस्तक्षेप किए हुए डायरेक्ट डबल बेंच में सुनवाई हेतु अग्रसर हुए हैं। तो ये आप स्पष्ट रूप से जान लीजिए कि अभी इसी न्यूज़ को दो तीन वीडियोस के फॉर्म में आप लोगों के समक्ष पेश किया जाएगा। कभी बताया जाएगा हाँ इसको ये आज सुनवाई हुई, फिर दूसरी वीडियो आएगी कि हाँ इस पर ये हुआ, फिर तीसरी वीडियो लास्ट में आई। मतलब आपको पैनिक होने का जितना हो सकेगा उतना का-, कार्यक्रम कराया जाएगा कि आप कुछ तो होने वाला नहीं है, भीड़ तो बाहर होगा नहीं, लेकिन इसको परेशान कर दिया जाए। तो बिल्कुल परेशान मत होइए, जुड़े रहिए हमसे, कोई भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। मैं शुरू से बोल रहा हूँ और उनहत्तर हज़ार भर्ती में आप सम्मिलित हैं नियुक्ति प्राप्त करने तक। तो बने रहिए हमारे साथ, stay tuned on Rai educational. God bless you all, thank you so much.